सेहतवन से विपिन, योगेश और प्रज्ञा का नमस्कार। इससे पहले एपिसोड में हमने फूड में किस तरीके से प्लेजर मिलता है और उससे क्या एडिक्शन होता है, उस बारे में बातचीत करी। फिर आज हम कि हमको कैसे खाना चाहिए, क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, उस बारे में बातचीत करने वाले हैं। तो आजकल जैसे लोग बहुत अलग अलग फूड चॉइसेस अपना रहे हैं अलग अलग फूड्स जो डाइट्स हैं वो फॉलो कर रहे हैं, जैसे केटो डाइट है, वीगन है और फ्रूटेरियन डाइट है। तो इस बारे में आज आज हम बात करते हैं और जानते हैं विपिन जी से उनके क्या विचार हैं इसको लेके।
हाँ एक एक थोड़ा अजीब सा समय है ये। देखिए, एक तरफ तो हमको ऐसा लग रहा है कि हमारे आसपास बहुत सारी डाइट्स हो रही हैं और लोगों को लगता है मैं ये डाइट फॉलो करूँ या वो डाइट फॉलो करूँ। और दूसरी तरफ अब अगर हम देखें तो ऐसा भी हो रहा है कि शायद दुनिया भर का खाना एक जैसा हुआ जा रहा है। तो दोनों लेवल पे असर दिख रहा है, अलग-अलग भी हो रहा है और एक जैसा भी हो रहा है। जैसे कि जब दुनिया इतनी जुड़ी हुई नहीं थी तो फिर दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में बहुत अलग-अलग तरीके का खाना खाया जाता था। अगर हम अपने देश की बात करें तो हमारे देश में साउथ में कुछ अलग खाते थे, नॉर्थ में कुछ अलग खाते थे, ईस्ट में कुछ अलग, वेस्ट में कुछ अलग, नॉर्थ ईस्ट में अलग। तो सब जगह बहुत अलग-अलग खाना था, जहाँ जैसी चीज़ें अवेलेबल हैं उस हिसाब से चलता था। तो ये उस समय का के, के और इस समय में ये फ़र्क है। पर हाँ, ये सोचना होगा हमें कि हम क्या खाएं क्या ना खाएं। और ऐसे एक तरफ ये लगता है कि खाने के लिए जो चीज़ें उपलब्ध हैं वो बढ़ती जा रही हैं, दूसरी तरफ ये भी लगता है कि बहुत सारी चीज़ें गायब भी होती जा रही हैं। जितने स्टेपल्स पहले होते थे उतने स्टेपल्स अभी नहीं हैं, जितनी दालें पहले थीं उतनी दालें नहीं हैं। फिर ये वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन का भी इशू है। तो इन सब की अपनी अपनी लिमिटेशंस हैं, अपने अपने एडवांटेजेस हैं। मैं तो कहूँगा कि योगेश जी कहें कि वो क्या पसंद करेंगे आजकल।
हम्म, मैं तो दोनों प्रेफर करूँगा, वेजिटेरियन नॉन वेजिटेरियन। क्योंकि
अच्छा, ये भी ये भी एक मसला है कि हाँ, ये भी एक बड़ा इशू है कि कुछ लोग कहते हैं कि इंसानों को इंसान बना ही वेजिटेरियन फूड के लिए है।
हाँ। हाँ, बहुत सारे लोग वो समझते हैं कि वेजिटेरियन फूड के लिए बना है, लेकिन अ, जब तक हमें अ, हम एग्रीकल्चर या ये नहीं कर रहे थे, वो उसका अ, इस्तेमाल नहीं कर रहे थे, तब तो शायद हम हंटिंग पे ही ज़्यादा जोर दे रहे थे, जंगली अवस्था में थे।
हम्म हम्म हम्म। हाँ, मेरे ख्याल से जब जब हम जंगली अवस्था में थे तो हंटिंग और फॉरेजिंग दोनों ही हो रहा था कि हम फॉरेज भी कर रहे थे, वाइल्ड फ्रूट्स और ट्यूबर्स और ये सब भी ला रहे थे, पर हंटिंग भी काफ़ी कर रहे हैं।
हाँ हाँ। यस। हम्म हम्म सब हंटिंग भी काफ़ी कर रहे थे।
हाँ हाँ।
इवन अभी भी कोई किसी को जो ट्राइब्स हैं या तो वो बहुत सारे हंटिंग पे ही अ, अपना गुजर बसर कर रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
तो उसमें कुछ दिक्कत वाली बात है या न करने वाली बात है, ऐसे मुझे नहीं लगता।
हम्म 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 हम्म
मुझे लगता है कि वो भी एक ज़रूरी चीज़ है क्योंकि अल्टीमेटली हमें जो खाना मिल रहा है, ये खाना खा रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
वैसे तो आप जानवर भी देख सकते हो जो वेजिटेरियन भी खाते हैं कोई जानवर और वो नॉन वेजिटेरियन या एनिमल सोर्स भी लेते हैं।
हम्म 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 मुझे तो ऐसा लग रहा है कि आपका निजी प्रेफरेंस थोड़ा नॉन Veg की तरफ ज़्यादा जा रहा है।
कई चिड़िया भी ऐसी है जो
मैं प्रज्ञा से पूछता हूँ <laughs> कि आपकी फैमिली वेजिटेरियन है या नहीं? <laughs> मैं खुद तो मोस्टली वेजिटेरियन हूँ, मतलब मुझे नॉन Veg से कोई प्रॉब्लम नहीं है। कभी कभी मैं एक्सपेरिमेंट भी करता हूँ, but mostly my my family is fully vegetarian और मैं मोस्टली वेजिटेरियन।
हम्म हम्म हम्म
आपका क्या है?
हाँ, मेरी फैमिली वेजिटेरियन ही है और लेकिन मेरे को ऐसे नॉनवेज को लेके बहुत ज़्यादा वो नहीं है कि मेरे को नहीं खाना है।
हाँ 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 हाँ। तो आपकी फैमिली में कोई नॉन Veg नहीं खाता है?
हाँ। कुछ लोग हैं जो खाते हैं लेकिन फिर
खाते हैं। और आपके यहाँ लेकिन मीट मसाला बनता था
हाँ वो बनता था लेकिन बस बेचने के लिए ही बनता था।
बेचने के लिए, घर में ज़्यादा इस्तेमाल नहीं था उसका।
घर में नहीं इस्तेमाल नहीं होता था।
अच्छा अच्छा।
और
हाँ हाँ, ये ठीक बात है।
हम्म
तो आ, आ, ठीक है, हमें सोचना तो चाहिए ये।
हम्म हम्म
चलिए हम इसी बात को पहले क्लियर कर लेते हैं।
लेकिन पर जैसे आजकल बहुत आज के मॉडर्न लाइफ में बहुत नॉनवेज जहाँ से आ रहा है जो उसका जो सोर्स है
हम्म हम्म हाँ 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 हाँ।
हम्म हम्म हम्म।
तो वो आपको मतलब कैसा लगता है? कितना रिलायबल है योगेश जी?
हाँ, उसमें देखने वाली या सोचने वाली बात है क्योंकि बहुत सारे अ, जो एनिमल फीड्स अभी आ रहे हैं उसमें बहुत सारा केमिकल डला हुआ है।
हम्म। हम्म।
अ, उसमें एंटीबायोटिक्स भी देते हैं और अ, उसमें बहुत सारा हाई प्रोटीन जो उनकी बढ़वार के लिए एनिमल्स के लिए जैसे चिकन ले लो आप तो उसमें बहुत सारा हाई प्रोटीन डाइट देते हैं उसको या वो हाइब्रिड भी है जो एफ वन टाइप की अ, नस्ल है तो वो प्रोडक्टिव नहीं है मीन्स वो अंडा नहीं दे सकते
हम्म। हम्म।
हम्म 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 हम्म।
लेकिन वो बस मीट के लिए हम यूज़ कर रहे हैं।
नहीं, चिकन पे मुझे एक चीज़ याद आई, आप अपनी बात जारी रखिए, लेकिन वो बात मैं कह देना चाहूँगा, वो ये है कि चिकन्स को आजकल बहुत सारे एंटीबायोटिक्स भी खिलाते हैं।
हाँ बोलिए। हाँ हाँ बिल्कुल।
और क्यों खिलाते हैं? क्योंकि एंटीबायोटिक्स खाने से चिकन का वज़न ज़्यादा बढ़ता है।
हम्म हम्म हम्म।
और क्यों बढ़ता है कि जैसे ही आप उसको एंटीबायोटिक खिलाते हैं, उसके पेट के अंदर के जर्म्स मर जाते हैं।
अच्छा।
तो जैसे आप खाना खाते हैं या कोई भी खाना खाता है तो खाना डिवाइड होता है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म
आधा खाना आपके अंदर जो माइक्रोबायोटा है, जो बैक्टीरिया है, वो खाएँगे और आधा आपके शरीर में जाता है।
हम्म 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 हम्म
तो जैसे आपने एंटीबायोटिक दिया किसी को, जैसे चिकन को इस केस में, तो उसका वज़न बढ़ने लगेगा।
हम्म।
ऐसा इंसानों के साथ भी होता है। जब आप कोई सर्जरी कराते हैं, एक लंबा कोर्स एक दो हफ्ते का, तीन हफ्ते का एंटीबायोटिक का लेते हैं, तो अचानक वेट बढ़ता है।
वेट गेन होता है बिल्कुल।
हाँ, डिलीवरी के बाद भी गेन होता है कई लोगों का, क्योंकि डिलीवरी में कई दफ़ा एंटीबायोटिक्स दे देते हैं।
हम्म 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 हम्म
हम्म
तो एंटीबायोटिक्स का ये वेट से भी कनेक्शन है। तो इसमें चिकन में एक और जो प्रॉब्लम हो रही है वो ये है कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस बहुत क्रिएट होता है, क्योंकि इतना फ़ीड किया जा रहा है कि क्रिएट हो रहा है।
हम्म हम्म बहुत क्रिएट हो रहा है वो भी हाँ वो भी एक बात है क्योंकि नहीं मैं तो अ, मैंने खुद रियर किया हुआ चिकन खाऊँगा।
हम्म, तब भी आप क्या चिकन खाएँगे? अच्छा आप आप खुद पाल रहे हैं क्या?
हाँ हाँ बिल्कुल।
आपके फार्म पे हैं?
हाँ मेरे पास चिकन है मैं उनके अंडे भी ले लेता हूँ और शीप्स है गोट है तो उसका भी यूज़ कर लेते हैं हम।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म
अ, अभी ये रिलायबिलिटी की बात हो गई कि कहाँ से लेना चाहिए।
हम्म हम्म
और मैं नॉनवेज के लिए तो ठीक है ये अ, हो गया लेकिन वेज में भी वही सारा झमेला पड़ा है अभी कि बहुत सारे
हम्म हम्म हम्म
हम्म।
किसान जो है वो अ, उनकी फसल की अच्छी बढ़वार के लिए फिर उसमें दवाइयाँ डालते हैं।
हम्म हम्म।
हम्म हम्म।
दवाइयाँ तो बोलते हैं उसे।
<laughs> पर वो पेस्टिसाइड है।
पेस्टिसाइड।
पेस्टिसाइड है।
हाँ हाँ हाँ।
तो एक अच्छे अब जब आप दवाई डालते हो तो ऐसे कहा जाता है ना कि वो दवाई है।
हाँ हाँ
या आप कोई भी एंटीबायोटिक ले रहे हो तो वो आपके लिए दवाई है।
हाँ हाँ हाँ। वो दवाई है ये। हाँ हाँ
लेकिन अगर आप पौधे के लिए डाल रहे हो वो दवाई पौधे के लिए है लेकिन वो पेस्ट के लिए तो जहर है और इनडायरेक्टली वो हमारे लिए भी जहर है।
हाँ हाँ। जहर है। हम्म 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 हम्म
अगर वो पेस्ट नहीं सरवाइव कर पा रही है तो हमारे शरीर में भी वो जाएगा।
हम्म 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 हम्म
तो उसको लेके भी थोड़ा सा है इशू कि हम कितना वो एक्सेप्ट करें उसे भी वेज डाइट को भी।
हम्म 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 हाँ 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 हाँ। वेज डाइट को भी। आप मतलब वेज डाइट को भी उतनी रिस्क के साथ देखते हैं जितना कि नॉन वेज डाइट को
हाँ बिल्कुल। हाँ बिल्कुल जितना नॉन वेज को
हम्म।
देखते हैं।
देखता हूँ।
तो सवाल ये नहीं है कि आप वेज खा रहे हैं कि नॉन वेज खा रहे हैं और मतलब ज़्यादातर लोगों को तो ये लगता है कि इंसान एक्चुअल में ओमनीवोरस है और वो सब कुछ खाने के लिए बना है और हम कुछ लोग सोचते ज़रूर ऐसा है कि इंसान फ्रूट खाने के लिए बना है, लेकिन आप पूरी दुनिया का जब सैंपल उठा के देखें तो आपको लगेगा कि दुनिया में ज़्यादातर नॉन वेज खाया जाता है।
नॉन वेज खा रहा हूँ बिल्कुल। हम्म बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म।
तो दोनों चीज़ें खाने के लिए हाँ दोनों के लिए हम हम बने हुए हैं।
मिक्स मिक्स खाया जाता है। हम्म हम्म।
और किसी पे किसी की डाइट थोपना भी अच्छी बात नहीं है।
अच्छी बात नहीं है।
हाँ, सबके लिए जो जो खा रहा है।
एक एक तो हर एक के विचार है हर एक की संस्कृति है तो स्वतंत्रता है तो कोई एक ऐसे नहीं लेके चल रहा।
हाँ, मौलिक स्वतंत्रता की बात है। हम्म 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 हम्म
लेकिन मुझे ये लगता है कि इसमें जो अभी हम प्रैक्टिसेस कर रहे हैं वो एग्रीकल्चरल प्रैक्टिस हो या फ़ूड पैकेजिंग।
हम्म हम्म हाँ एग्रीकल्चर से पहले मैं थोड़ा सा इसमें एनिमल पे थोड़ा और बात रखना चाहूँगा
हम्म।
हम्म हम्म
कि जैसे कि इसका इमोशनल साइकोलॉजिकल इशू क्या होता होगा। आप तो ठीक है
हम्म।
हम्म हम्म
कि आपने अपने फार्म पे पाल रखे हैं।
हम्म हम्म
देखिए, एक आम इंसान का अगर हम सोचें तो वो आप जैसा तो नहीं है, वो आप, वो तो बाज़ार से ख़रीद के खाएगा, है?
हम्म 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 हम्म
और हंटिंग तो इलीगल है, है? तो आप हंटिंग कर नहीं सकते हैं।
इलीगल है अभी बिल्कुल।
वेल नेचुरली जो फॉरेस्ट में फ्री ग्रेजिंग या फ्री मूविंग एनिमल्स हैं, वो तो सबसे बढ़िया चीज़ होगी खाने के लिए, लेकिन वो खाए नहीं जा सकते हैं, क्योंकि अगर इंसान खाने लगेंगे तो वो ख़त्म हो जाएँगे, जो भी थोड़े बहुत बचे हैं ख़त्म हो जाएँगे।
यस बिल्कुल। खत्म हो जाएँगे। बिल्कुल।
तो सरकार ने रोक लगाई हुई है और ठीक लगाई हुई है, तो वो तो आउट ऑफ पिक्चर है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म
दूसरा, अब हर कोई फार्म भी नहीं रख सकता है है ना?
हम्म हम्म
अब शहरों में लोग रहते हैं, फ्लैट्स में रहते हैं, वहाँ कहाँ मुर्गियाँ पालेंगे और कहाँ सीप्स पालेंगे।
तो रिलाई तो अपने को मार्केट पे ही करना पड़ेगा। तो अब उस केस में क्या होता है कि जो जो अगर हम उसका एक इमोशनल एस्पेक्ट देखें तो आप देखिए कि जो चिकन है या जो कैटल्स रखे जाते हैं मीट के लिए, बल्कि मैं तो कहूँ दूध के लिए भी, तो वो कितनी मुश्किल कंडीशन में रखे जाते हैं।
हम्म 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 हम्म
हम्म।
सबसे पहली चीज़ तो मुझे लगता है कि उनकी फ्रीडम के बारे में हम सोचें कि आपने उनको फिक्स कर दिया एक जगह।
हम्म हम्म हम्म
हम्म।
मुझे लगता है बहुत ही साइकोलॉजिकल टॉर्चर होता है।
हम्म हम्म
और मैं इस चीज़ को रिलेट कर पा रहा हूँ जबकि मैं फार्मा इंडस्ट्रीज़ में ड्रग डिस्कवरी का काम मेनली करता था।
हम्म
तो हम लोग क्या करते थे कि रैबिट्स पे या रैट्स पे एक्सपेरिमेंट्स करते थे काफ़ी, और लेकिन साइंटिस्ट इस बात को बिल्कुल ध्यान नहीं देते थे, हम लोग नहीं ध्यान देते थे कि उसका इमोशनल कनेक्ट क्या है, क्योंकि हमने एक चूहे को पिंजरे में बंद कर दिया है।
हम्म
अब आप सोचिए कि अगर हमें कोई पिंजरे में बंद कर दे तो हमारी ज़िंदगी का क्या होगा।
हम्म हम्म
जैसे जेलें बनी हैं इंसान के लिए, अब इंसानों को जेल में बंद कर दो तो एक में जेल में बंद हुआ आदमी एकदम अलग आदमी है और एक समाज में स्वतंत्रता से रह रहा एक आदमी अलग है।
हम्म हम्म
तो जैसे ये चिकन हुए, कैटल्स हुए, ये सब है, ये बिल्कुल बंद हैं आजकल, खूंटे से बंधे हुए हैं, तो एक उसका इमोशनल एस्पेक्ट भी है।
हम्म
तो अब इस इमोशनल एस्पेक्ट को देखते हुए मतलब क्या इस बात की संभावना रह जाती है कि नहीं थोड़ा बहुत कुछ नॉन वेजिटेरियन खाया जाता?
नहीं, अ, हमारे यहाँ जो मुर्गियाँ वगैरह पाली जाती है वो तो फ्री ग्रेजिंग रहती है।
हाँ।
वो अ, सुबह के टाइम हम छोड़ देते हैं उन्हें और अ, शाम के टाइम वो अपने आप ही उस जो उसका बना हुआ बक्सा
नहीं, ये तो बात हुई आपके फार्म की।
हम्म हम्म।
मैं तो कह रहा हूँ कि जो
ओवरऑल सिनेरियो में तो वो नहीं करना चाहिए, मुश्किल है, वो तो हो नहीं सकता।
मुश्किल है, हम्म,
और जो ऐसे खा रहे हैं उनके लिए वो थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट करने वाली बात हो भी सकती है, या वो जिस व्यू से देखते हैं तो वो एनिमल्स के लिए अनईजी है।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर वो
और जैसे जैसे लोग कह रहे हैं कि वो ऑर्गेनिक सप्लाई कर रहे हैं कि जैसे उनकी गाय भैंसें हैं वो ऑर्गेनिक घास खा रही हैं, मुर्गियाँ ऑर्गेनिक दाना खा रही हैं, पर फिर भी मैं कहूँ कि अगर वो ऑर्गेनिक खा रही हैं फिर भी वो फ्रीडम में तो नहीं है, ज़्यादातर वो बंधी हुई हैं।
हाँ, बहुत हाँ, बंधी हुई है तो प्रॉब्लम है, लेकिन अभी बहुत सारे जो गाय के जो बने हुए हैं उसको क्या कह सकते हैं आप हिंदी में? मुझे हाँ, जो बाड़े हैं वो ओपन,
बाड़ा।
गौशाला या
हाँ गौशाला है वो ओपन है, ओपन भी है।
ओपन भी है, हाँ।
तो वो दिन भर अ, मैंने देखा है कि वो प्रैक्टिस में भी ले रहे हैं कि दिन भर वो ग्रेज करके आ जाए और शाम में उनको हम उस बाड़े में, क्योंकि वो सुरक्षित भी रहे वहाँ पे, क्योंकि उनकी सुरक्षा का भी सवाल है, न कोई चोरी करके ले जाए या न कुत्ते अटैक करे, तो उसके लिए थोड़ा सा वो
हम्म। अटैक सुरक्षा के लिए भी उनको अंदर बंद करना जरूरी है, उनके हित में है,
उनके हित में है। अगर हमारे गांव में भेड़ बकरियां पालते हैं तो हमारे यहाँ पे ये बहुत सारे हैं, लांडगे बोलते हैं हमारे यहाँ, तो यहाँ पे हिंदी में क्या बोलेंगे मुझे मालूम नहीं है।
हम्म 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 हम्म।
हाँ, तो वो भी अटैक करते हैं, वो बहुत सारे होते हैं, इवन हाइनास भी होते हैं।
अच्छा चलिए इसको हम थोड़ा सा अगर अब वेजिटेरियन की तरफ शिफ्ट करें
हम्म।
हम्म हम्म।
और थोड़ा फल सब्जियाँ
हम्म हम्म।
हम्म।
और अच्छा दूध को आप वेजिटेरियन मानेंगे कि नॉन वेजिटेरियन?
दूध के बारे में भी। नॉन वेजिटेरियन।
आप नॉन वेजिटेरियन मानेंगे?
मैं मैं तो नॉन वेजिटेरियन ही मानूँगी दूध को ही।
हाँ। दूध को? क्यों? दूध किसी को मार के थोड़ी निकाला जाता है।
<laughs> पर लिया तो वो गाय से ही आता है और जैसे वो आता है जिस पूरा बॉडी के अंदर से और तो
हाँ हाँ बॉडी के अंदर से होके। हाँ। अच्छा अगर आप दूध को नॉन वेजिटेरियन मानती हैं क्योंकि ऑफ कोर्स क्योंकि वो गाय ने तो घास खाई है हम्म, और घास फिर उसके स्टमक में गई है वहाँ डाइजेस्ट हुई है फिर उसके ब्लड में गई है ब्लड फॉर्म हुआ है फैट फॉर्म हुआ है फिर ब्लड में से मिल्क बना है।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ।
तो एक्चुअल में पूरी गाय के अंदर सेलुलर लेवल पे घूम के आया है तो नेचुरली पूरा एनिमल से मूव हो के आया है।
हम्म। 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 हम्म।
तो आप कहेंगे कि आपके हिसाब से जो दूध है वो वेजिटेरियन नहीं है।
हम्म।
शहद को आप कैसा मानते हैं?
<laughs> शहद को वो भी है तो मक्खियों का हम्म, वही ना थूक ही है।
हाँ देखिए शहद हैं? हाँ थूक तो है लेकिन क्या मतलब एक तो मक्खी ने सक किया है फ्लावर से स्पिट किया है पर उसको आप क्या मानेंगे कि वो वेजिटेरियन है कि नॉन वेजिटेरियन?
सक करा है फिर उसको अम, हाँ स्प्लिट किया है। हाँ, वैसे तो उसको वेजिटेरियन में ही माना जाता है।
हाँ हाँ हाँ
और वो उसकी तो बहुत बहुत सालों से प्रैक्टिस भी रही है, वो शायद जो है हम मेडिसिन में भी यूज़ होता है।
बहुत दवाइयों में भी यूज़ होता है।
हाँ हाँ तो उसको आप या बीच में रख लेते हैं हम
तो
हाँ
इस
हाँ हाँ
हाँ।
झमेले में ज़्यादा नहीं पड़ते हैं।
अभी तो
ज़्यादा नहीं पढ़ना चाहिए।
<laughs> मेरे ख्याल से मेरे ख्याल से हम शायद ये ड्राइव कर पा रहे हैं इस पूरी बातचीत से कि हमें इस Veg और नॉन Veg में, और ये बहुत तरह की डाइटें हैं, एटकिंस हैं या वीगन हैं या फ्रूटेरियन है या क्या है, इस सब में बहुत सारे कंपार्टमेंट्स में ना जाते हुए
हम्म।
हम्म हम्म हम्म।
हम तो एक उस हिसाब से देखें कि एक क्या चीज़ ठीक हो सकती है, है ना।
हम्म हम्म।
हम्म हम्म
मेरे ख्याल से शायद हमारी बातचीत उसी तरफ जा रही है कि इन, इन सीमाओं में ना जाएं, हम लोग बॉर्डरलेस रहें और कोई जो ठीक हो वो
हम्म हम्म हाँ।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
बात करें, कंपार्टमेंटलाइजेशन ना हो।
हम्म हम्म हम्म।
हम्म।
तो हम इस बात को यहीं समाप्त करते हैं और इसी के अगले पार्ट में हम फलों और सब्जियों पर बात करेंगे। साथ ही उसमें लगने वाले पेस्ट और पेस्टिसाइड पर भी बात करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।